नमस्कार आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट लाइव और मैं हूँ आपके साथ आर्या चत्रवेदी आजादी के बाद युद्दू और स्वसंद्रता अंदूलन के दोरान ओपरेशन्स में जान देने वाले लगबग 26,000 सैनिकों के सम्मान में इंडिया गेट के ठीक सामने नैसनल वार मेमोरियल और नैसनल वार म्यूजियम बनाए गए हैं ससत्र बलो की ओर से एसे राश्टियस मारुक की बीते 6 दसकों से मांग की जा रही है देश के सैनिकों के सौर और बलिदान के इस प्रतीक का पीम नरेन मोदी ने आज उठगाटन किया उठगाटन के साथ साथ पीम नरेन मोदी ने वीर जवानों को संबोधित किया आईए आपको दिखाते हैं कि क्या कहा नरेन मोदी ने देश पर संकट चाहे दुश्मनों के कारण आया हो या फिर प्रक्रूती के कारण आया हो हमारे सैनिक ने हमेशा पहला वार अपने उपर लिया है चुनवती को सबसे पहले कबूल किया है इसके साथ ही आपको बता दे कि देश की सुरक्षा के लिए प्रांग देने वाले सहीद सैनिकों के समान के लिए रास्टी इस मारक की मांग दसकों से की जा रही थी आज यानी 25 फरवरी को नेशनल वार मेमोरियल के उधगाटन के साथ ही यह मांग पूरी हो गई है इसके साथ ही आपको बताते चले कि इस प्रोजेक्ट पर करीब 176 करोड रुपे की लागत आई हैं आपको बता दे कि 1947-48, 1961 में गोवास मुक्ति आंदोलन, 1965 में पाक से जंग, 1962 में चीन से युद, 1987 में सियाचीन, 1987-88 में स्री लंका और 1999 में कारगिल में सहिद होने वाले सैनिकों के सम्मान में इसे बनाया गया है बता दे कि इस मेमोरियल में थल सेना, वायू सेना और नौ सेना के जवानों को एक साथ सर्धान जनीर दी गई है उन सभी वीर सैनिकों के नाम इसमारक में दर्ज किये गए हैं दुनिया के बड़े देशों में अब तक भारत ही था जहां सैनिकों के बलिदान को याद करने के लिए यूद इसमारक नहीं था हाला कि इससे पहले प्रतम विस यूद में सहिद हुए 84,000 भारतिये जवानों की याद में अंग्रीज सासकों ने इंडिया गेट बनवाया था बाद में 1971 के यूद में सहिद हुए 3,843 सैनिकों की सम्मान में अमर जवान जोती बनाई गई थी अधिकारियों का कहना है कि नेशनल वर मेमोरियल को ऐसे तयार किया गया है ताकि राजपत और इसकी भब सनर्चना के साथ कोई चेड़चार्ड ना हो सके जाहिर है कि इस इसमारक के साथ ही ये कमी पूरी हो गई है इससे पहले इंडिया गेट वर मेमोरियल बना था ये 1931 में पहले विस यूद में हिस्सा लेने वाले भार्टी सैनिकों के सम्मान में इसे बनाया गया था पहली बार 1960 में National War Memorial बनाने का प्रस्ताव ससस्त्र बलो की ओर से दिया गया था 25 परवरी आने की आज पीम नरेन मोदी ने इसमारक को राष्ट को समर्पित किया इस मौके पल थल सेना प्रमुक के अलावा वायू सेना चीफ और नेवी चीफ भी मौजूद रहे आपको बता दे कि इस समारक के तहट एक दीवार बनाई गया है जिसमें देश के लिए बलिदान देने वाले सैनिकों की नाम लिखे गये हैं हलाकि मौजूदा केन सरकार ने 2015 में इस समारक के दिर्मार के प्रस्ताव को मंजूई दे दी थी फिलाल अब तक के लिए इतना ही और अपडेट जानने के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रही है सिटी पोस्ट लाइब